नमस्कार दोस्तों, Target High में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, टाटा मेमोरियल सेंटर से हेल्थ डिपार्टमेंट के लिए एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। सेंटर गवर्नमेंट का दोस्तों ये जॉब रहेगा ऑल इंडिया लेवल का। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट ही इसके लिए आवेदन करने के लिए एलिजिबल हैं, चाहे आप भारत के किसी भी स्टेट से हैं। भर्ती विज्ञापन दोस्तों प्रोजेक्ट बेसिस पे रहेगा, आपको इसमें कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्टिंग दिया जाएगा। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ में नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए आप Telegram channel को ज्वाइन कर लें, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और मैं दोस्तों ये टाटा मेमोरियल सेंटर का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन किया हूँ, T M C dot G O V dot in. आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना है और इसमें आपको जॉब सेक्शन में आना होगा। तो जिस भर्ती विज्ञापन की जानकारी हम इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं वो आपको नीचे की तरफ मिल जाएगा, आपको स्क्रॉल करना होगा। इसमें दोस्तों आपको देख सकते हैं, आपको बताया गया है ये इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है O S A oblique one thirty two two thousand twenty four. ये भर्ती विज्ञापन का एडवर्टाइजमेंट नंबर है। और walk in interview for lab technician histopathology lab technician के लिए पोस्ट रहेगा। नोटिफिकेशन दोस्तों आपको राइट साइड जब आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको व्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा और जैसे ही आप क्लिक करेंगे वो ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये ओपन हो गया है। आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा लेफ्ट साइड, यहाँ पे walk in lab technician histopathology download file में आपको क्लिक करना होगा। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, जैसे क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा। मैं ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा हूँ, देख सकते हैं इसका नोटिफिकेशन ओपन हो गया। ये इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर जो मैं आपकी आपको बताया था। और 16 अक्टूबर के नोटिफिकेशन दोस्तों टीएमसी के वेबसाइट पे पब्लिश किया गया था, जिसमें आपका सिलेक्शन वॉक इन इंटरव्यू के बेसिस पे होगा। Lab Technician का ये पोस्ट है, हिस्टोपैथोलॉजी लैब में आपको पोस्टिंग दिया जाएगा on contract basis, third party के थ्रू आपका इसमें पोस्टिंग होगा कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। प्रिंसिपल सिक्योरिटी अलाइड सर्विस के माध्यम से आपका दोस्तों पोस्टिंग होने वाला है। बात कर लेते हैं इसमें आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जा रहा है। तो इसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको बताया गया B S C M L T आपका कंप्लीट होना चाहिए। जो भी candidate B M L T complete किए हैं वो इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और यदि आपके पास बी एस सी कंप्लीट है लाइफ साइंस सब्जेक्ट से विथ DMLT complete है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और आपका दोस्तों इसमें वर्किंग एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, टेक्नीशियन इन सर्जिकल पैथोलॉजी या फिर साइटोपैथोलॉजी या आपके पास टिश्यू या फ्लूइड सैंपल में आपका ये एक्सपीरियंस होगा तो इसमें आपको प्रेफरेंस मिलने वाला है। सैलरी दोस्तों इसमें आपको चौबीस हज़ार सात सौ से पैंतीस हज़ार रुपये दिया जाएगा। तो अच्छा आपके लिए ये रहेगा, Lab Technician का पोस्ट है, आपको लगभग thirty five thousand per month basis पे सैलरी मिलेगा। और इसमें एज लिमिट थर्टी ईयर्स दिया गया है। नेक्स्ट इसमें बात करें दोस्तों भर्ती विज्ञापन प्रोजेक्ट बेसिस पे तो इसका ड्यूरेशन क्या रहेगा। तो मिनिमम दोस्तों आपको इसमें सिक्स मंथ के लिए पोस्टिंग दिया जाएगा और इसको एक्सटेंड भी किया जाएगा।
अब बात कर लेते हैं दोस्तों अप्लाई कैसे करना और कहाँ पे आपकी पोस्टिंग होगी। तो इसके लिए आपको बताया गया है candidate fulfilling above requirement may walk in for interview on Friday eighth November. तो आठ नवंबर को आपका ये इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू कहाँ पे होगा इसके लिए आपको बताया गया है third floor pay master Sodhika TMC sector 22 Kharghar Navi Mumbai में दोस्तों आपका ये इंटरव्यू होगा और आपको मुंबई में ही टीएमसी में पोस्टिंग दिया जाएगा। आपको इंटरव्यू में क्या क्या लेके जाना है ये बताया गया है। Biodata, recent passport size photograph, scan copy of Aadhaar card, PAN card, original and self attested copy of qualification marksheet, certificate and experience certificate. तो दोस्तों आपको अपने बायोडाटा के साथ वहाँ पे रिपोर्टिंग करना होगा। इसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म नहीं दिया जा रहा, आप अपने रिज्यूम के साथ वहाँ पे प्रेजेंट हो सकते हैं इंटरव्यू के लिए। और सबसे पहले आपके डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन किया जाएगा दोस्तों। आपको वन सेट फ़ोटो कॉपी लेके जाना होगा सेल्फ अटेस्टेड करके सभी अपने क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का, साथ में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी लेके जाना है। रिपोर्टिंग टाइम आपको बताया गया है सुबह दस से साढ़े दस बजे आपका ये रिपोर्टिंग टाइम रहेगा। एड्रेस ये मैं आपको बता दिया हूँ, खारघर नवी मुंबई टीएमसी में आपका ये इंटरव्यू होगा और टीएमसी में ही दोस्तों आपको पोस्टिंग दिया जाएगा, ये आपको बताया गया है। Outsource contract for man power service looking for lab technician to be place on contract at Tata Memorial Centre Kharghar Navi Mumbai में ही आपकी ये पोस्टिंग होगी। तो जो भी कैंडिडेट मुंबई से हैं वो ज़रूर इसमें आवेदन करें। वैसे भर्ती विज्ञापन सेंट्रल गवर्नमेंट का, तो भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहेंगे आवेदन करने के लिए। और लोकल कैंडिडेट के लिए तो बहुत ही अच्छा है दोस्तों, पैंतीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगा। तो ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ आप टाटा मेमोरियल सेंटर के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में आपको हमारे Telegram channel पे भी मिल जाएगा। यदि Telegram channel को ज्वाइन नहीं किए तो ज्वाइन कर लें। हमारे द्वारा जितने भी वैकेंसी की जानकारी दी जाती है दोस्तों, सारे नोटिफिकेशन के पीडीएफ आपको Telegram channel पे ही मिलेगा। और जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें, साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं। हम हर दिन ऐसी जानकारी शेयर करते रहते हैं। Thank you so much.